तो स्टूडेंट, आज की क्लास में हम लोग प्रश्नावली दस दशमलव एक के सवालों को सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए स्टूडेंट, हम लोग प्रश्नावली पर चलते हैं और सवालों को सॉल्व करते हैं। तो स्टूडेंट, ये रहा Question नंबर वन आप लोगों के सामने। आप लोग Question को पढ़िए और देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है। Question को चलिए हम लोग पढ़ते हैं। देखिए Question में क्या कहा जा रहा है। इसमें कहा जा रहा है निम्नलिखित स्थितियों में चरों, अचरों और अंकगणितीय संक्रियाओं का प्रयोग करते हुए बीजीय व्यंजक प्राप्त कीजिए। तो हमें क्या प्राप्त करना है? हमें बीजीय व्यंजक प्राप्त करना है। तो चलिए हम लोग बीजीय व्यंजकों को प्राप्त करते हैं। तो देखिए आप लोग फर्स्ट नंबर को, इसमें क्या कहा जा रहा है, संख्या x में से z को घटाना। तो संख्या x में से z को घटाना है, तो अगर हम कहें x में से z को घटाना है तो आप क्या लिखोगे, x माइनस जेड। अगर हम कहें भाई आपको 10 में से 5 घटाना है तो आप क्या लिखते हो, 10 माइनस पाँच। इसी तरीके से हम कह रहे हैं आपको x में से z घटाना है तो हमने x में से z घटा दिया। चलिए सेकंड नंबर को ध्यान से देखिए, इसमें कहा जा रहा है संख्याओं x और y के योग का आधा। संख्याओं x और y के योग, तो इनका योग हो गया, इनके योग का आधा, ठीक है, हो गया इनके योग का आधा। चलिए थर्ड नंबर पर चलते हैं और देखते हैं थर्ड नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। इसमें देखिए क्या कहा जा रहा है, संख्या z को स्वयं उससे गुणा किया जाता है। जब संख्या z को स्वयं संख्या z से ही गुणा किया जाता है तो हमारे पास z गुणे z आएगा और z गुणे z करेंगे स्टूडेंट तो z स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर पर चलते हैं, ध्यान से देखिए इस चौथे नंबर को, इसमें क्या बात कही जा रही है। चौथे नंबर में संख्याओं p और q के गुणनफल का एक चौथाई, p और q के इनका गुणनफल हो गया, इनके गुणनफल का एक चौथाई, भाई इनके गुणनफल का एक चौथाई यही तो हो गया। आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हो, पी क्यू अपॉन में फोर। चलिए अब हम लोग पांचवें नंबर की बात कर लेते हैं। पांचवें नंबर को स्टूडेंट आप लोग ध्यान से देखिए, इसमें क्या कहा जा रहा है, दोनों संख्याओं x और y के वर्गों को जोड़ा जाता है। दोनों संख्याओं x और y के वर्गों को जोड़ा जाता है। तो चलिए हम लोग दोनों संख्याओं के वर्गों का योग ले लेते हैं। दोनों संख्याओं यानी कि x का वर्ग में जब जोड़ा जाता है y के वर्ग को, हो गई स्थिति। चलिए छठे नंबर के लिए चलते हैं और देखते हैं छठे नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। इसमें क्या कहा जा रहा है, संख्याओं m और n के गुणनफल के तीन गुने, m और n के गुणनफल, इनका गुणनफल हो गया, इनके गुणनफल के तीन गुने, तो भाई इनके गुणनफल का तीन गुना हो गया, तीन गुने में संख्या पांच जोड़ना, तो हमने संख्या पांच जोड़ दी। इसको आप इस तरीके से भी लिख सकते हो, m को n से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा, mn, और इस mn को तीन से मल्टीप्लाई करोगे थ्री एम एन प्लस फाइव, ठीक है स्टूडेंट। और यही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया।
चलिए इस सातवें नंबर पर चलते हैं और देखते हैं सातवें नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट आप लोग इसको ध्यान से देखिए, सातवें नंबर को दस में से संख्याओं वाई और जेड के गुणनफल को घटाना। दस में से दस में से घटाना किसके, वाई और जेड के गुणनफल को घटाना। तो वाई और जेड का गुणनफल तो वाई गुणे जेड ही हो जाएगा। इसको लिख दीजिए दस माइनस वाई जेड, ठीक है, हो गया। चलिए अब लोग इस आठवें नंबर की बात कर लेते हैं। स्टूडेंट इस आठवें नंबर के लिए आप लोग ध्यान से देखिए क्या करना है। संख्या ए और बी के गुणनफल में से उनके योग को घटाना है। ए और बी का पहले में क्या करना है, गुणनफल करना है, और जब ए और बी का गुणनफल आ जाए तो उसमें से क्या करना है, इनके योग को घटाना है, यानी कि संख्याओं के योग को। तो ए प्लस बी का योग घटा दीजिए। अब देखिए क्या हो जाएगा स्टूडेंट, यहाँ पर ध्यान से देखिए, ए को बी से मल्टीप्लाई किया तो ए बी आ गया, माइनस भाई मल्टीप्लिकेशन हो गया, और इनके योग को आप घटा दीजिए, बस हो गया। तो स्टूडेंट आप देख सकते हैं ये जो हमारा Question नंबर वन था, हमने इसके सभी सवालों को सॉल्व कर लिया है। चलिए अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं अगले नंबर का सॉल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट आप लोग Question नंबर दो को ध्यान से देखिए, इसमें क्या बात कही जा रही है। निम्नलिखित व्यंजकों में पदों और उनके गुणनखंडों को छांटिए, पदों और उनके गुणनखंडों को पेड़ आरेख द्वारा भी दर्शाइए। चलिए हमारे पास ये जो संख्याएँ दी गई हैं, हम लोग इनके पदों और उनके गुणनखंड गुणनखंडों को छांटते हैं और उनको, इनके जो गुणनखंड हैं उनको पेड़ आरेख द्वारा भी दर्शाते हैं। तो स्टूडेंट अब आप लोग इस फर्स्ट के इस ए को ध्यान से देखिए। चलिए अभी हम लोग इस पर ध्यान नहीं देते हैं। चलिए जो दूसरे का पहला है, हम लोग दूसरे के पहले को ध्यान से देखते हैं। यहाँ पर आप लोग ध्यान से देखिए ए नंबर को। अब इसमें क्या दिया गया है, हमें x minus three दिया गया है, हमें पदों को, अब यहाँ पर ये जो x minus three दिया गया है, इस बीजीय व्यंजक को स्टूडेंट आप लोग ध्यान से देखिए, इसमें कितने पद हैं। तो अगर हम पदों की बात करें तो इसमें दो पद हैं, एक पद हमारा x है और दूसरे पद की बात करें तो दूसरा पद हमारा क्या है, माइनस थ्री है। अब x का गुणनखंड, भाई x को ब्रेक तो कर नहीं सकते इससे ज़्यादा, और a minus three हो गया। पद की बात करें तो x हमारा पद हो गया, माइनस थ्री भी पद हो गया, ठीक है। चलिए b की बात कर लेते हैं। B को स्टूडेंट आप लोग ध्यान से देखिए, one plus x plus x square, a हमारा क्या हो गया, बीजीय व्यंजक हो गया। इसको हमें क्या करना है, इसके पदों को छांटना है। चलिए हम लोग पदों को छांट लेते हैं। कितने पद हैं आप लोग बताइए। इसमें हमारे तीन पद हैं। पहले पद की बात करें तो पहला पद हमारा वन हो गया, दूसरा पद एक्स हो गया और तीसरे पद की बात करें तो एक्स स्क्वायर हो गया। अब अगर हम लोग इसका गुणनखंड करें तो ये जो एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं, एक्स गुणे में एक्स, ठीक है। तो इसका गुणनखंड हो गया, ठीक है। चलिए अब हम लोग इस सी पर चलते हैं और देखिए स्टूडेंट, यहाँ पर आप लोगों को एक बात ध्यान देना है। यहाँ पर ये जो पट्टी है ये किसको दिखा रही, पदों को, और ये जो ब्रोकन लाइन आपको दिखाई जाएगी ये हमारे क्या होंगे, पदों के गुणनखंड होंगे, ठीक है। चलिए अब हम लोग सी पर चलते हैं और देखते हैं सी का सॉल्यूशन क्या होगा। तो सी को आप लोग ध्यान से देखिए, मैं क्या दिया गया, y minus Y की पावर थ्री दिया गया है। तो ए हमारा क्या हो गया, बीजीय व्यंजक हो गया। अब ये जो बीजीय व्यंजक है इसके पदों को हम लोग छांट लेते हैं। तो देखिए इसमें कितने पद हैं। इसमें अगर हम पदों की बात करें तो पहला पद हमारा y हो गया, दूसरे पद की बात करें माइनस वाई की पावर थ्री हो गया। तो ये जो पट्टी हमारे पदों को दिखा रही है, पद y हो गया माइनस वाई की पावर थ्री हो गया। चलिए हम लोग इसके गुणनखंड को कर लेते हैं। अब स्टूडेंट ये जो माइनस वाई की पावर थ्री है तो माइनस वाई की पावर थ्री को आप क्या लिख सकते हो, माइनस वाई गुणे में वाई गुणे में वाई वैसा ही लिख सकते हो। तो चलिए गुणनखंडों को लिख देते हैं, माइनस वाई वाई वाई, बस ये ही हमारे गुणनखंड हो गए। और ये जो आरेख आप देख रहे हो इसे ट्री पेड़ आरेख कहते हैं, ठीक है। चलिए डी पर चलते हैं और देखते हैं डी का सॉल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट आप लोग इस डी को ध्यान से देखिए, यहाँ पर क्या दिया गया है, five x y square plus seven x square y ऐसा दिया गया है। चलिए ए हमारा बीजीय व्यंजक हो गया। इसमें पदों की हम लोग बात कर लेते हैं, कितने पद हैं। देखिए पद है फाइव एक्स वाई स्क्वायर, ये हमारे पद हो गए। और अगर हम बात करें सेवन एक्स स्क्वायर वाई की तो ये भी पद हो गया। तो ये जो पट्टी है पदों को दिखा रही, पद हो गया five x y square seven x square y. चलिए हम लोग इसका गुणनखंड कर लेते हैं। चलिए अब इसका गुणनखंड करते हैं हम लोग। तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, फाइव एक्स और ये जो वाई स्क्वायर है तो वाई स्क्वायर को स्टूडेंट क्या लिख सकते हैं, वाई गुणे में वाई। चलिए यहाँ पर आप लोग ध्यान से देखिए, सेवन एक्स स्क्वायर को एक्स गुणे एक्स लिख सकते हैं, तो यहाँ पर हमने एक्स एक्स लिख दिया और इस वाई को वाई लिख दीजिए यहाँ पर, तो हमारे पास गुणनखंड हो गया। चलिए अब हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं अगले नंबर का सोल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट चलिए हम लोग ई पर चलते हैं और देखते हैं ई का सोल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट आप लोग ई को ध्यान से देखिए, इसमें हमें क्या दिया गया है। इसमें अगर हम बीजीय व्यंजक की बात करें तो बीजीय व्यंजक के रूप में हमें minus A B plus two B square minus three A square दिया गया है, ठीक है। ए हमारा क्या हो गया, बीजीय व्यंजक है। इसमें हम पदों की बात करें तो पद हमारे कौन कौन से हो जाएंगे, ध्यान से देखिए। अगर हम पद की बात करें तो माइनस ए बी, ए हमारा क्या हो गया, पद हो गया। अगर हम बात करें टू बी स्क्वायर की तो टू बी स्क्वायर हमारा क्या हो गया, पद हो गया। अगर हम बात करें माइनस थ्री ए स्क्वायर की तो ए हमारा क्या हो गया, पद हो गया, ठीक है। चलिए अब ये जो पद स्टूडेंट देख रहे हो इनका हमें क्या करना है, गुणनखंड करना है, ठीक है। चलिए भाई गुणनखंड कर लेते हैं। अब माइनस ए बी है तो क्या लिखते हैं, माइनस ए गुणे बी लिख सकते हैं, तो लिख दीजिए माइनस ए बी, इसका गुणनखंड हो गया। टू बी स्क्वायर का गुणनखंड करते हैं तो स्टूडेंट टू बी स्क्वायर का गुणनखंड क्या हो जाएगा, टू बी बी, भाई दो गुणे बी गुणे बी करेंगे दो बी स्क्वायर आएगा, वही गुणनखंड हो गया। चलिए माइनस थ्री ए स्क्वायर का गुणनखंड हम लोग कर लेते हैं, देखते हैं इसका गुणनखंड क्या होगा, माइनस थ्री ए ए, तो माइनस थ्री ए स्क्वायर इसका गुणनखंड हो गया। तो स्टूडेंट चलिए हम लोग अगले नंबर पर चलते हैं और देखते हैं अगले नंबर का सोल्यूशन। तो चलिए स्टूडेंट हम लोग दूसरे के सेकंड पर चलते हैं और देखते हैं दूसरे के सेकंड का सोल्यूशन क्या होगा। तो दूसरे के सेकंड नंबर को आप लोग ध्यान से देखिए, इसमें क्या बात कही जा रही है। नीचे नीचे दिए गए व्यंजकों में पदों और उनके गुणनखंडों को छांटिए। हमें पदों और उनके गुणनखंडों को छांटना है। तो चलिए स्टूडेंट हम लोग छांटते हैं। आप लोग इस तरीके से कुछ लिख लीजिए। यहाँ पर हम एक, यहाँ पर जो हमें व्यंजक दिया गया हम लोग व्यंजक को लिख लेते हैं, और यहाँ पर जो हमारे पद होंगे हम लोग पदों को लिख लेते हैं, और जो भी गुणनखंड होगा यहाँ पर हम गुणनखंडों को लिखेंगे, ठीक है। या फिर आप लोग वही वृक्ष आरेख, जो भी हमने पेड़ आरेख बनाया था, पेड़ आरेख आरेख भी बना सकते हो। चलिए यहाँ पर minus four x plus five है। तो स्टूडेंट अगर हम लोग इसमें पदों की बात करें, पद क्या हो जाएगा, माइनस फोर एक्स और फाइव। पद लिख दीजिए क्या हो जाएगा, माइनस फोर एक्स और फाइव, ये हमारे पद हैं। अगर हम इनका गुणनखंड करें, माइनस फोर एक्स का गुणनखंड करेंगे माइनस फोर हो जाएगा, एक्स और फाइव हमारा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। ये हमारा ए नंबर हो गया। बी की बात कर लेते हैं। बी में क्या दिया है, minus four x plus five y. पदों की बात करें, पद क्या हो जाएगा, माइनस फोर एक्स और फाइव वाई, ये हमारे दो पद हो गए। चलिए गुणनखंड कर लेते हैं। माइनस फोर एक्स का गुणनखंड करेंगे, माइनस फोर आ जाएगा, एक्स आ जाएगा, ठीक है। अब आगे देखिए हमें गुणनखंडों को छांटना ही है तो छांट लेते हैं। पांच वाई है, पांच वाई का गुणनखंड करेंगे तो पांच और वाई आएगा, ठीक है।
सी पर चलते हैं और सी की भी बात कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए five y five y plus three y square दिया है। तो स्टूडेंट पदों को अलग करिए, फाइव वाई और यहाँ पर हो जाएगा दूसरा पद हमारा थ्री वाई स्क्वायर हो जाएगा। एक पद फाइव वाई हो गया और दूसरे पद की बात करें स्टूडेंट, दूसरा पद क्या हो जाएगा, थ्री वाई स्क्वायर। चलिए गुणनखंड कर लेते हैं इसका। फाइव वाई का गुणनखंड करोगे तो फाइव वाई होगा और थ्री वाई के गुणनखंड क्या क्या हो जाएंगे, थ्री होगा, वाई होगा और वाई होगा। चलिए डी पर चलते हैं और डी को ध्यान से देखते हैं। डी में स्टूडेंट हमें क्या दिया गया है, एक्स वाई, तो लिख दीजिए एक्स वाई प्लस दो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर। अगर पदों की बात करें तो पद कौन कौन से पद हैं, एक तो हमारा एक्स वाई हो गया, दूसरा पद हमारा है two x square y square, ये तो पद हो गए। चलिए पदों का गुणनखंड लिख देते हैं भाई, एक्स वाई का गुणनखंड एक्स हो जाएगा, वाई हो जाएगा। और अगर हम इस two x square y square की बात करें तो इसका जो गुणनखंड है two x x y y, ठीक है। चलिए हम लोग आगे चलते हैं, हम लोग ई पर चलते हैं। ई को स्टूडेंट आप लोग ध्यान से देखिए, ई में व्यंजक हमें क्या दिया गया, पी क्यू प्लस क्यू, क्या दिया गया, पी क्यू प्लस क्यू। इसके अगर हम पद की बात करें तो पद हमारे कौन कौन से हो जाएंगे भाई, एक पद हमारा पी क्यू हो जाएगा और दूसरे पद की बात करें तो दूसरा पद हमारा क्यू हो जाएगा। अब पी क्यू का गुणनखंड क्या होगा, पी क्यू होगा और क्यू तो हमारा क्यू ही होगा। चलिए एफ पर चलते हैं और एफ को ध्यान से देखिए, इसमें क्या दिया गया, one point two A B, यही दिया student, minus two point four B दिया है, प्लस थ्री पॉइंट सिक्स ए दिया, ठीक है। चलिए गुणन इसका हम लोग पद लिख लेते हैं, देखिए कितने पद हैं, minus one point two A B हमारे पद हो गए। चलिए यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं, ठीक है स्टूडेंट। पद देखिए कौन कौन से हैं, one, one point, one point two A B हमारा पद हो गया और minus two point four B, minus two point four B A भी पद हो गया। और अगर बात करें थ्री पॉइंट सिक्स ए की तो थ्री पॉइंट सिक्स ए, ए भी हमारा क्या हो गया, पद हो गया। चलिए ये जो पद है इनके गुणनखंड को लिख देते हैं। वन पॉइंट टू ए बी का गुणनखंड क्या हो जाएगा, देखिए वन पॉइंट टू हो जाएगा, ए हो जाएगा, बी हो जाएगा। अगर इसी तरीके से इसके लिए बात करें तो माइनस टू पॉइंट फोर और क्या हो जाएगा, बी। थ्री पॉइंट सिक्स ए की बात करें तो हो जाएगा थ्री पॉइंट सिक्स और क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा।
चलिए अब हम लोग आगे बात कर लेते हैं। एफ तक हो गया। चलिए हम लोग जी की बात कर लेते हैं स्टूडेंट। जी को स्टूडेंट आप लोग ध्यान से देखिए, जी में हमें क्या दिया गया है, जी में हमको दिया गया है थ्री अपॉन में four x plus one upon four, ठीक है। पद की बात करें तो पहला पद हमारा कौन सा हो जाएगा, थ्री अपॉन में फोर एक्स, और दूसरे पद की बात करें तो दूसरा पद हमारा वन अपॉन फोर होगा, ठीक है। इसके गुणनखंड की बात करें तो यहाँ पर हो जाएगा थ्री अपॉन फोर और एक्स, ठीक है, और वन अपॉन फोर का वन अपॉन फोर। तो हमने गुणनखंड लिख लिया। चलिए अब हम लोग एच के लिए लिख लेते हैं स्टूडेंट, तो इतना इरेज कर दे रहे हैं। एच के लिए लिख लेते हैं। यहाँ पर हमारा बीजीय व्यंजक है, तो बीजीय व्यंजक हमारा क्या है, zero point one P square plus zero point two Q square. अगर स्टूडेंट इसके हम लोग पदों की बात करें तो पद कौन कौन से हो जाएंगे, zero point one P square पहला पद ए हो गया, दूसरे पद की बात करें तो zero point two Q square ए भी हमारा क्या हो गया, पद हो गया। चलिए गुणनखंड कर लेते हैं। Zero point one P square को क्या लिखेंगे, पी गुणे पी, तो यहाँ पर पी पी हमारा हो गया। और इसी तरीके से देखिए जीरो पॉइंट टू इंटू में क्यू स्क्वायर, और क्यू स्क्वायर को क्या लिखते हैं, क्यू इंटू में क्यू। तो हमें गुणनखंडों को ही लिखना था तो हमने लिख दिया है। तो स्टूडेंट इस तरीके से आप देख सकते हैं, ये जो हमारा सेकंड नंबर था हमने इसको भी क्या कर लिया है, सॉल्व कर लिया है। चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं और देखते हैं अगले प्रश्न का सॉल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट चलिए हम लोग अगले प्रश्न को ध्यान से देखते हैं। यहाँ पर ए रहा Question नंबर तीन। तो देखिए Question नंबर तीन में क्या कहा जा रहा है, निम्नलिखित व्यंजकों में पदों के संख्यात्मक गुणांकों जो अचर ना हो की पहचान कीजिए।